भारत सरकार ने शिरू की छोटे कारोबारियों के लिए QRMP स्कीम जानी इसकी खास बातें दिसंबर 2020 में भारत सरकार ने GST प्रणाली के तहट छोटे टेक्सपेर्स के लिए शिरू की QRMP योजना ऐसी करदाता जिनका पिछले विद्वर्ष में वार्षी कारोबार पांच करोड रुपे तक रहा है और जिनोंने अपना अक्टूबर का GST R3B रिटर्न 30 नवेंबर 2020 तक जमा कर दिया है वो इस स्कीम के पातर है GST परिशत ने बैठक में कहा था कि 5 करोड रुपे तक के कारोबार वाले रिजिस्टर टेक्सपेर्स को 1 जनवरी 2021 से अपना रिटर्न तिमाही आधार पर दाखिल करने और टेक्स पेमेंट मासेक आधार पर करने की अनुमती दी जा सकती है इसके तहट 5 करोड रुपे तक का कारोबार करने वाले करदाताओं को अपना GSTR 1 और GSTR 3 भी रिटर्न तिमाही आधार पर दाखिल करने का विकल प्राप्त होगा इस योजना से भारत के लगबग 94 लाग करदाता लाबानवित होंगे जो कि भारत के संपूर्ण GSTR करदाताओं के लगबग 92 प्रतिशत हैं करदाता प्रतेक मह चलान के जरिये मासिक देंदारी के सो आकलन या पिछले दाखिल तिमाही GSTR 3 भी रिटर्न की शुद नकत देंदारी के 35 प्रतिशत के बराबर GSTR का भुकतान कर सकते हैं तिमाही GSTR 1 और GSTR 3 भी रिटर्न SMS के जरिये भी जमा कराया जा सकता है QRMP स्कीम QRMP का फुल फॉर्म है quarterly return and monthly payment अगर आप पिछले वितवर्ष में वार्षिक कारुबार 5 करोड रुपे तक रहा है तो आप स्कीम को अप्टेन कर सकते हैं यदि आपने new GSTR registration लिया है तो भी आप इस सुविधा का लाब उठा सकते हैं GST composition scheme को अप्टेन करने वाले भी QRMP scheme का लाब उठा सकते हैं यदि आपके पास दो या चार्ट GSTIN नमबर है तो आप GSTIN वाइस भी इस योजना का लाब उठा सकते हैं QRMP के तीम facts स्कीम के तहर टेक्स पेर्ष को पहले quarter के पहले दो महीने में पेमेंट करना है टेक्स पेमेंट करने के लिए due date 25th of succeeding following month होगी इस कीम के लिए आपको PMT06 form यूज करना होगा इस योजना के बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप इस वेब साइट पर क्लिक करें ये भारत सरकार द्वारा चलाया जा रहा पोटल है इस लिंक को आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी पासकते हैं आपके बिजनस का सच्चा साथी